मनुष्य में लैंगिक प्रजनन। विद्यार्थियों, मनुष्य में लैंगिक प्रजनन सीखने से पहले हम कुछ मुद्दे फिर से देखेंगे। मनुष्य प्रगत प्राणी है। पुरुष और स्त्री अलग जीव होते हैं। इसका मतलब प्रत्येक व्यक्ति एकलिंगी होती है। पुरुष युग्माणु बनाते हैं, जिन्हें शुक्राणु कहते हैं, और स्त्री युग्माणु को डिंब या अंडकोशिका कहते हैं। फलन की प्रक्रिया स्त्री शरीर के अंदर होती है। भ्रूण का विकास स्त्री के गर्भाशय में होता है। स्त्री बच्चे को जन्म देती है, जिसको विविपेरस प्रजनन कहते हैं। मनुष्य में प्रजनन की प्रक्रिया अलग-अलग संप्रेरक नियंत्रित करते हैं। शुरू की वृद्धि और विकास पुरुष और स्त्री यौवनावस्था में पहुंचते हैं। उनके शरीर में कई महत्वपूर्ण बदलाव आते हैं, जिन्हें दुय्यम लैंगिक विशेषता कहते हैं। एक, स्त्रियों में स्तन ग्रंथि विकसित होते हैं। दो, पुरुषों में दाढ़ी और मूछ विकसित होते हैं। तीन, महिलाओं में आवाज का स्वरमान ऊंचा हो जाता है और पुरुषों में रुक्ष हो जाता है। चार, स्त्रियों में ऋतुचक्र मासिक धर्म शुरू होता है। स्त्री और पुरुष व्यक्तिगत रूप से दो अगुणित युग्माणुओं का निर्माण करते हैं, जिन्हें अंडकोशिकाएं या डिंब और शुक्राणु कहा जाता है। ये दोनों युग्माणु एक साथ मिलाकर पहले युग्मनज का निर्माण करते हैं, जो आगे जाकर भ्रूण बनता है। मानवों में जब लैंगिक परिपक्वता आती है, तब वे इन युग्माणु का निर्माण करने में सक्षम हो जाते हैं। स्त्रियों और पुरुषों में इस परिपक्वता के लक्षण के रूप में कुछ शारीरिक परिवर्तनों को देखा जा सकता है, जिनके आधार पर यह कहा जाता है कि अब इनका शरीर लैंगिक दृष्टि से परिपक्व है। वे बदलाव इस प्रकार हैं। कांखों में बालों का आना शुरू हो जाता है। प्रजनन के अंगों पर या गुप्तांगों पर भी बाल उगना शुरू हो जाते हैं। पांवों पर और हाथों पर बाल आना शुरू हो जाता है। त्वचा थोड़ी तैलीय हो जाती है और कभी-कभी मुहासे भी निकलते हैं। चलिए अब देखते हैं कि लड़कों में किस प्रकार के बदलाव आते हैं। उनके चेहरे पर बाल आना शुरू हो जाता है। उनकी आवाज में भारीपन आता है, जिसे कहा जाता है कि आवाज बदल जाती है। शिश्न बड़ा हो जाता है। लड़कियों में आने वाले बदलावों के बारे में अब हम जानते हैं। स्तनों का आकार बढ़ जाता है और उनके निप्पल की त्वचा का रंग गहरा हो जाता है। ऋतुचक्र या मासिक धर्म का आना शुरू हो जाता है। ये सारे बदलाव 8 से 14 उम्र के बीच में होते हैं। इसके अलावा पीयूषी ग्रंथिका से विभिन्न प्रकार के हार्मोन भी स्रावित होते हैं।
प्रजनन के दरमियान घटनाओं का क्रम ऐसा होता है। एक, युग्मक तैयार होना। दो, संभोग के समय स्त्री के योनि मार्ग में वीर्य स्खलित किया जाता है। तीन, युग्मकों का संलयन होता है जिसे फलन कहते हैं। चार, गर्भाशय में युग्मनज और भ्रूण का विकास होता है। पांच, भ्रूण का पोषण। छह, पुटिका ग्रंथि संप्रेरक स्रावित करती है।
मानवी पुरुष प्रजनन संस्था। वृषण। वृषण उदर गुहा के बाहर वृषण कोश में स्थित होता है। वृषण में पाई जाने वाली जनन उपकला अर्धसूत्री विभाजन द्वारा विभाजित होती है, जिससे शुक्राणु और हार्मोन टेस्टोस्टेरोन की निर्मित होती है। नलिकाएं। वृषण जालिका युगुल, अपवाहिनी युगुल, अधिवृषण युगुल, शुक्रनलिका युगुल, स्खलन वाहिनी युगुल, जनन मूत्र वाहिनी अयुगुल। शुक्राणु एक नलिका से दूसरी नलिका में प्रवेश करते हुए जनन मूत्र वाहिनी तक पहुंचते हैं। इस दौरान नलिकाओं में ही शुक्राणु परिपक्व होते हैं, उन्हें पोषण मिलता है और वे फलन योग्य हो जाते हैं। सहायक ग्रंथियां। शुक्राशय युगुल, प्रोस्टेट ग्रंथि अयुगुल, काउपर ग्रंथि युगुल। ये सारी ग्रंथियां शुक्राणुओं के लिए पोषक स्रावों को स्रवित करती है। इसके साथ शुक्राणुओं को नलिकाओं में से घुसने के लिए और बाहर निकलने के लिए ये माध्यम के रूप में भी काम करती हैं। इन स्रावों को तथा शुक्राणुओं को मिलाकर वीर्य कहा जाता है। जनन मूत्र वाहिनी, मूत्र और वीर्य का बाहर छोड़ने का मार्ग। जनन मूत्र वाहिनी का एक भाग जिसे शीर्ष कहा जाता है, यही संभोग के समय वीर्य को स्त्री योनि मार्ग में स्खलित करता है। यह मूत्र और वीर्य छोड़ने का समान मार्ग है। मानवी स्त्री प्रजनन संस्था। अंडाशय जोड़े में, स्थान उदर गुहा के भीतर। अंडाशय में स्थित जनन उपकला में अर्धसूत्री विभाजन द्वारा अंडकोशिका या स्त्री जनन कोश का निर्माण होता है। इसके साथ ही संप्रेरकों का भी स्राव होता है। अंड नलिका जोड़े में, ये नलिका के जैसे होते हैं जिनके आंतरिक भाग में रोमक होते हैं। अंड नलिका के दोनों सिरों का आकार चिमनी के समान होता है और गर्भाशय में ये खुलते हैं। अंड नलिकाएं अंडकोशिकाओं को अंडाशय से गर्भाशय में लेकर जाती हैं। ये नलिकाएं फलन क्षेत्र के रूप में भी काम करती हैं। गर्भाशय, इसे कोख भी कहते हैं। इसकी दीवारें अत्यधिक पेशियों से निर्मित होती है। ये उदर गुहा में मध्य में स्थित होता है। ये फलित अंडकोशिकाओं का स्वीकार करते हैं और यही भ्रूण का उसके जन्म तक पालन पोषण भी किया जाता है। योनि, यह एक नलिका के समान मार्ग होता है जो गर्भाशय से बाहर की ओर जाने का मार्ग होता है। यही मासिक धर्म और संभोग के समय एक मार्ग के रूप में काम करता है और जन्म देते समय यही सरणी के रूप में भी काम करता है। बर्थोलिन ग्रंथि, योनि मार्ग के दोनों ओर होती हैं। अम्लीय स्राव स्रवित होता है जो योनि मार्ग का स्नेहन करता है और संसर्ग होने से बचाता है।